जैसे ग्राम दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल हेलो कारिने पर आप सब का स्वागत है आज की वीडियो में हम रिवियू करने वाले मारूती सुजुकी की वेगन और यह एरीना के अंदर आती है यह एक हैजबेक है लेकिन देखने पर यह यह ज्यादा लगती है अगर हम इ आलोजन रिफ्लेक्टर बेस्ट हेडलाइम मिल जाती हैं पर हमें इंडिकेटर फॉग लाइम को अप्शन में मिल जाती है यह हो गए इसकी रेडियाटर ग्रिल अब अगर हम इसकी सब्सक्राइब की बात के तो जाट प्रॉफाइल कुछ इस तरह की है इसमाने में में कि इसमें 165 17 14 इस्की टर्फूप मिल जाती है क्टमें एक दिस्क्ट मिल जाती है यह वैसकी साइट प्रफाइल बॉड़ी किलार में हमें दौर ग्याती इसमें डाभरी टेंग क्पशिटी में अब अगर रियल प्रफाइल की बादतो रियल से यह काफी ऊची सी दिख्ती है यह काफे ऊची रिखती है यह यह सपाइलूने कारण इसमें में कोई स्पोंडर नहीं मिला आप में तो हमें एक झानर कभी अप्शन मिल जाता है बुच्छ हुग मो mover उतनी मिल जाता है इसमां अभी फिलकोंगा वांप सब्सक्राइब कि मिलता है यहां पर वेगणु वेजन और की बैचिंक प्रोम में मिलाती है दो पारकिंग सेंसर 210 रेफ्लेक्टर में मिलाती है नीचे शफित अप की बाट के तो यह फोरी है लोजोन में आती है यहां पर शॉप लैंप मिल जाती है यह होगयी इसकी इटाह्य होगया इसकी रिवास लाइट यह कुछ इसकी हो जो कि अवर ओल्हुप परंड़ में हमिंटीक्ट ओर विम की बाद के तो यह मैनुल आभी मिल शाक्याड कहर दोक थार होज tay करने स्माद पाउर विंडू मिलती इसमें हमें डोर हॉटल हमें सीवर फेनीश में मिलती है अब अगर की मिल जाती है हमें इसमें लॉक अनलॉक बटन के साथके वल जैसे डीयर की बात करते हैं अब करें हमक conclude की बैत खेये यह दूसरा की की डोर हेंडल मिल जाती है मैनुवल एड़स्टेबल आई यहां पर हमें एक हैलोजन लाइट मिल जाती है अगर इस साइड की बात कर तो इसमा में कोई भी वेनिटी मिल नहीं मिलती है यहां टिकट होल्डर यह होगे इसकी इंस्ट्रुमेंट क्लेश्चर जो यह एनलोग में आती है यहांपे चोटी सी वाइडी माईलेज और ट्रिप तो करती है यहां पर हमें हेड्ड लेंप हेड़लेंप एड़ेट करने की बटन यह होगे चार इसकी पार विंडो अगर पैडल की बात कर तो यहां पे ABC पैडल कि स्टेरिंग हमें यहां पर कंट्रोल से दी हुई है कॉल की और Bluetooth कुल कर एकमनेक्टिविटि यहां पर हमें च ambiguous मिल जाती हरे कोई भी क्रूस क्रूस को आपि यह हो गाट करीश काट लंप कि यह होना इसकी है लेंप की कान्ट्रो работать यह manual AC यहां पर 12W का socket दी हुई है यहां पर भी कुछ space मिल जाती है अगर gearbox की बात के तो इसमें manual gearbox मिल जाती है अगर engine की बात के तो इसमें वन लीटर का petrol engine मिलता है यह CNG variant में भी available है अब अगर इसके glove box की बात के तो glove box में कुछ इतनी space मिल जाती है यह हो गए है इसकी AC events manual adjustable IRVM इसमें हमें front में दो airbags मिल जाती है अगर speaker की बात के तो सिर्फ हमें यहां पर दो speaker मिलती है कोई भी ट्विटर का option नहीं दी हुई है यह होगा इसकी handbrake यहां पर एक पोटर होल्डर का भी option मिल जाता है हमें यहां पर कुछ space coin के लिए अब चलिए इसके rear profile के बात करते हैं इसमें अगर इसके की की बात के तो normal सी की मिल जाती है में lock unlock button के साथ सिर्फ यह सीट अभी मेरे recording एड़ेस्ट है रियर में हमें कोई भी आम्रेस्ट नहीं मिलता है सेम ब्लैक बीच कलर में यहां पर window कंट्रोल से यहां पर डोर हंडल हमें silver कलर की मिल जाती है यहां पर grab हंडल रियर में हमें कोई भी light नहीं मिलती है यह पीछे से कुछ इस तरह की दिखती है यह सीट अभी मेरे recording आड़ेस्ट नहीं मिलता है यह हालाकी यह काफिया भी इक लाइन की हुई है यहां में कोई भी एस इवेंट नहीं मिलती है यहां पर सिर्फ हमें इस स्पीकर की ग्रिल दी हुई है यह हुए कुछ इसके ओभर रहा लूक यहां पर है फिक्स्ट हेड्रेस्ट अब अगर इसकी बूट की बात करें तो इसमें हमें कुछ तीन सोल इंटिस्पेस मिल जाता है पार्टल ट्रेस इस वेरियंट से एवलेबल है अगर हम रियर में हमें कोई लाइट की मिलती है लगेज लेंट आ हैम इसकी सपेह में के बात करें तो इसमें हमें स्टेयलख CRMe मिल नगया तिसंट से मंदूम स्पाइल मिल जाती है कि just same 14-inch की सथीरane वील मिल जाती है सब्सक्राइब लिए सोट यह कुंछ च़ूछ है पार सॹल रहें यह हुए कुछ इसकी बैक प्रोफाइल तो आज के लिए बस इतना ही मिलता है फिर एक नए फ्रेस वेड़ों में तब तक के लिए टेक क्यार बाइब दोस्तों थैंक यू फो वाचिंग जय हिं जय भारत